हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे कि पोलैंड वीज़ा के लिए अपॉइंटमेंट कैसे बुक करना है through VFS global. So visa के लिए अपॉइंटमेंट बुक करना मतलब बहुत बड़ी बात नहीं, बहुत इजी प्रोसेस है ये। अपॉइंटमेंट बुक करने से पहले आप एक अपने जो डॉक्यूमेंट्स है वो अच्छे तरीके से चेक करके फिर ही अपॉइंटमेंट लेना, क्योंकि एक बार अपॉइंटमेंट ले लिया, एक बार आपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिया वीज़ा ऑफिस में, उसके बाद में आप कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते हो और उसमें अगर आपको रिजेक्शन आया तो आपको फिर से पूरा प्रोसेस करना है, फिर से आपको फ़ीस पेड करने पड़ेंगे। तो इसलिए first of all all documents आप अच्छी तरीके से चेक करके फिर ही अपॉइंटमेंट लेना। ओके, सो अभी हम देखेंगे कि अपॉइंटमेंट कैसे बुक करना है। टाइप VFS global. अगर आपको आ, कोई भी कंट्री के लिए कहाँ पे भी आपको अपॉइंटमेंट लेना है तो आप VFS global से ले सकते हो। I am applying from India and I am going to Poland. इसी तरीके से आप अदर कंट्रीज़ के लिए भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, इस तरीके से अपॉइंटमेंट ले सकते हो। उसके बाद में टेक मी ऑन वेबसाइट, उसके बाद में VFS का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। उसमें ऑल प्रोसेस दिया है, वीज़ा के लिए क्या क्या प्रोसेस है, कैसे आपको फॉर्म, एक फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा आपको। फॉर्म फिलअप करके फिर ऑल डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करके उसके बाद में आपको अपॉइंटमेंट बुक करना होगा। ओके, उसके बाद अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए बुक एंड अपॉइंटमेंट में क्लिक करने के बाद आपको पहले अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, रजिस्टर अकाउंट। उसमें ईमेल आईडी, पासवर्ड आपको मेंशन करना है। पासवर्ड के लिए भी जो उनके जो कंडीशंस मेंशन किए वो सब आपको उसमें चाहिए। उसके बाद ही आपका अकाउंट क्रिएट होगा। रजिस्टर रजिस्टर करने के बाद आपको एक वेरिफिकेशन ईमेल सेंड किया जाएगा आपके ईमेल पे, इस तरीके से आपको आएगा। उसके बाद एक्टिवेट अकाउंट, उस पर क्लिक करके अकाउंट एक्टिवेट करना है। फिर फिर से हम लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद स्टार्ट न्यू बुकिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद अपॉइंटमेंट में choose your visa application centre, यहाँ पे जो भी इंडिया के एप्लीकेशन सेंटर्स है उसके इसमें आपको जो भी नियरर सेंटर है उस पर क्लिक करके सिलेक्ट करना है। उसके बाद अपॉइंटमेंट सिलेक्ट करना है।
ये मैं एक्चुअली डिपेंडेंट के लिए मैंने अप्लाई किया था तो मैं डिपेंडेंट का आपको एक एग्जांपल देती हूँ। इसमें अभी आया है earliest available slot twenty twelve two thousand twenty one. इस तरीके से आपको अपॉइंटमेंट का जो भी अर्लीस्ट स्लॉट है वो दिया जाएगा और उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे, उसमें फिर ऑल डिटेल्स आ आ जाएँगे। एक्चुअली इसमें ये भी हो सकता है कि जब आप सर्च करोगे उस टाइम पे अपॉइंटमेंट्स अवेलेबल भी नहीं हो सकता है, नो स्लॉट्स अवेलेबल ऐसा भी आएगा। तो आप एक काम कर सकते हो, अगर आप एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रैवल कर सकते हो, माने कि आप अहमदाबाद सेंटर पे भी ट्रैवल कर सकते हो, तो आप अहमदाबाद का भी बुकिंग ले सकते हो। अहमदाबाद सेंटर भी सिलेक्ट करके वहाँ का बुकिंग लेके वहाँ पे भी डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट सबमिट करके वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हो। ओके, और मोस्ट ऑफ द टाइम आप मंथ एंड के टाइम आप चेक कर सकते हो, तभी आपको स्लॉट्स अवेलेबल दिखेंगे। क्योंकि मैंने जब अप्लाई किया था, मैं एक्चुअली डिपेंडेंट के लिए अप्लाई कर रही थी, तब डिपेंडेंट का वीज़ा अलाउड नहीं था, तो उस टाइम पे अब मुझे स्लॉट्स ही नहीं मिल रहे थे, अपॉइंटमेंट के लिए डेट्स ही नहीं मिल रहे थे। ओके, तो इस तरीके से आप पूरा प्रोसेस कर कर सकते हो। उसमें फिर कंटिन्यू करने का उसमें, और उसके बाद आपको पर्सनल डिटेल्स सब डालनी है, first name, last name, gender, date of birth, जो भी डिटेल्स है वो सब मेंशन करनी है यहाँ पे। पासपोर्ट नंबर आपको मेंशन करना है, एक्सपायरी ऑफ पासपोर्ट, और ईमेल आईडी जो है ना, जो आप यूज़ करते हो वही डालना, क्योंकि उस पर आपको सब कम्युनिकेशन शेयर होगा जो भी है। उसके बाद सेव करने के बाद ओके, इसमें आप ऐड एप्लीकेंट मतलब अनदर एप्लीकेंट अगर आपके साथ में कोई आ रहा है तो उसका भी आप उसमें ऐड कर सकते हो, बट उसका चार्जेस ऐड भी होगा उसमें मल्टीपल, मतलब दो है तो दो का जो भी फीस है वो ऐड होगा। अभी इसमें अपॉइंटमेंट का स्लॉट्स दिख रहा है, देखो ट्वेंटी का और ट्वेंटी टू का, तो आपको जो भी डेट आप वहाँ पे जा सकते हो आपके सब डॉक्यूमेंट्स लेके वो सिलेक्ट करना। और इसमें आपको टाइम का भी ऑप्शंस रहता है, बट इसमें सिर्फ नौ बजे का ऑप्शन है अभी तो। इसमें सब उनका जो सर्विसेज है उसका चार्जेस दिया है, प्रीमियम लॉन्च मतलब उसमें वही सब डॉक्यूमेंट्स आपको ये करके देंगे, कलेक्ट करके देंगे, वो सब वो सब लेने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से। तो इतना पैसा दे के क्यों हम फालतू में सब सर्विसेज करें। सिर्फ कुरियर सर्विस अगर आप कलेक्ट करने नहीं जा सकते तो कुरियर सर्विस कर सकते हो और एसएमएस भी कर सकते हो। एसएमएस में आपको पता चलेगा आपका वीज़ा का स्टेटस क्या है।
ओके, ये इस हिसाब से मैंने कर दिया है पूरा डिटेल्स फिल। अभी ये फाइनल मुझे पूछ रहा है कि अपॉइंटमेंट के लिए सब डिटेल्स करेक्ट है कि नहीं, वो चेक करके फिर आपको सबमिट करना है। ये मेरा बुकिंग हो गया है अपॉइंटमेंट का। उसके बाद आपको एक ईमेल आएगा, उसमें आपको एप्लीकेशन जो दिया है उसका प्रिंट आपको निकाल के और बाकी जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स वो लेके वीज़ा ऑफिस जाना पड़ेगा। ये प्रिंट आपको रिक्वायर्ड है, ये अपॉइंटमेंट आपने जो बुक किया है ना उसका प्रिंट वहाँ पे ज़रूरी रहता है। इस तरीके इस तरीके से आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हो। ये वेरी सिंपल प्रोसेस है, ये कुछ इतना ये नहीं है। सिर्फ आपका डॉक्यूमेंट्स एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि डॉक्यूमेंट्स आप सब जो भी उन्होंने रिक्वायरमेंट्स मेंशन किए हैं उसी हिसाब से सब डॉक्यूमेंट्स आपको अवेलेबल चाहिए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। जो भी आपके क्वेश्चंस हैं इस रिगार्डिंग कुछ भी आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे शेयर कर सकते हो। Okay, thank you, thank you for watching the video.